मैं hu teri sajni, साजन है तू मेरा।
हाय एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल shadab Center पे। तो गाइस डेमो पे जिस वीडियो का भी आपने स्क्रीन पे देखा, तो अगर आप इस तरह की ring ceremony status editing करना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना पड़ेगा गाइस, क्योंकि इस वीडियो में मैंने कंप्लीट बताने की कोशिश किया गया ring ceremony status कैसे बनाना है और टेम्पलेट कहाँ से डाउनलोड करना है गाइस। तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा गाइस। तो गाइस मेरी वीडियो को कर दीजिए एक लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की और भी नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। तो गाइस चलिए इस तरह की स्टेटस बनाना सीख लेते हैं। मैं Kinemaster एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूं। तो गाइस इस तरह से आपको Kinemaster एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और आपको यहाँ पे प्लस ऑप्शन दिख पा रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपकी वीडियो की तीन साइज शो रही है, तो यहाँ से आपको सोलह बाई नौ की रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है। इस रेशियो को सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, गैलरी से कुछ इमेजेस सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं गैलरी से कुछ इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पे कुछ इमेजेस सेलेक्ट कर लिया है। तो इमेज को आपको अच्छे से एडजस्टमेंट कर लेना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इमेज की लेयर पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन दिख पा रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और दो उंगलियों से ऐसे स्क्रीन पे सेट करना है। उसके बाद यहाँ पे एंड पोजीशन पे आपको क्लिक करना है और थोड़ा सा जूम कर लेना है इसे और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट प्लस पे क्लिक करना है, इसे भी सेम प्रोसेस पे यहाँ पे क्लिक करना है और थोड़ा सा स्क्रीन पे सेट करना है। उसके बाद एंड पोजीशन पे क्लिक करना है और जूम कर लेना है। तो इसी तरह से जितने भी इमेजेस यहाँ है सबको आपको एडजस्ट कर लेना है। तो मैं सारे को एडजस्ट कर लेता हूँ, वरना वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो गाइज मैंने यहाँ पे सारे इमेजेस का एडजस्टमेंट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे बीच बीच में जो प्लस ऑप्शन देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे आपको ट्रांजिशन इफेक्ट ऐड करना है। तो आपको क्या करना है, प्लस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्लाइड करके चले आना नीचे, आपको एक ट्रांजिशन इफेक्ट मिल जाएगा गोल्ड लाइट। तो ये वाला इफेक्ट यहाँ पे आपको डाउनलोड कर लेना है अगर आपके मोबाइल पे नहीं है। अगर आपके Kinemaster पे ये वाला इफेक्ट नहीं है तो आपको यहाँ से ये गेट मोर ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है। तो मैं ये फर्स्ट वाला इफेक्ट यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट प्लस ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर से स्लाइड करके नीचे चले आना है, गोल्ड लाइट पे क्लिक करना है और सेकंड वाला इफेक्ट आपको लेना है। तो इसी तरह से सीरियल बाय सीरियल जितने भी यहाँ प्लस ऑप्शन है सबको वही इफेक्ट आपको ऐड कर लेना है, गोल्ड लाइट। तो मैं सारे पे फटाफट ऐड कर लेता हूँ। ओके गाइस, तो मैंने यहाँ पे सारे पे वही गोल्ड लाइट इफेक्ट ऐड कर लिया है। अब आपको इसकी लेंथ थोड़ी सी कम कर लेना है। तो जितनी भी इमेजेस यहाँ है सबकी लेंथ मैं इस तरह से कम कर लेता हूँ। सो गाइस फाइनली यहाँ पे हमारी सारी की लेंथ कम कर लिया है। अब इस वीडियो को आपको सेव कर लेना है, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको एक्सपोर्ट बटन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इस वीडियो को आपको सेव कर लेना है।
वीडियो सेव करने के बाद आपको एक बार बैक चले आना है। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो आप ट्रांजिशन इफेक्ट ऐड किया है गोल्ड लाइट, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसे चेंज कर लेना है। तो यहाँ से मैं और एक ट्रांजिशन इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ। तो आपको यहाँ पे प्रेजेंटेशन पे क्लिक करना है और यहाँ से ये स्लाइड वाला ट्रांजिशन इफेक्ट यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जितने भी ट्रांजिशन इफेक्ट है सबको इसी तरह से आपको चेंज कर लेना है। मैं तो सारे को यहाँ पे इस तरह से चेंज कर लेता हूँ। ओके गाइस, तो मैंने यहाँ पे सारे के ट्रांजिशन इफेक्ट चेंज कर लिया है। अब आपको क्या करना है, इमेज की लेयर पे क्लिक करना है और स्लाइड करके नीचे चले आना है। यहाँ पे विग्नेट इसे इनेबल कर देना है और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जितने भी प्लस ऑप्शन है सबकी विग्नेट मैं इस तरह से ऑन कर लेता हूँ। आपको भी इसी तरह से सेम प्रोसेस पे ऑन कर लेना है। तो गाइस फाइनली यहाँ पे मैंने सारे की विग्नेट ऑन कर लिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ब्लर इफेक्ट ऐड कर लेना है। तो आपको लेयर पे टच करना है, इफेक्ट पे जाना है और बेसिक इफेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से ये फर्स्ट वाला ब्लर इफेक्ट यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है और इसकी लेंथ वीडियो की बराबर कर देना है आपको। वापस से आपको स्टार्टिंग पॉइंट पे चले आना है, इसे इस तरह से फुल स्क्रीन कर देना है और यहाँ पे सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आप ब्लर कमा और बढ़ा सकते हैं। तो मैं यहाँ से इसे थ्री पॉइंट पे रख लेता हूँ और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट ऐड करना है। तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप उसे डाउनलोड करके यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। तो आपको पहले क्या करना है, लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और डाउनलोड करने के बाद उस टेम्पलेट को यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। तो गाइज मैं उस टेम्पलेट को यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। कुछ इस तरह से टेम्पलेट आ गया है। तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और ये फर्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन कर देना है और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट पे क्लिक करना है और स्लाइड करके नीचे चले आना है। यहाँ पे आपको ब्लेंडिंग नाम का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से ये स्क्रीन वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, इस फ्रेम पे आपको यहाँ पे ये फ्रेम है, इस फ्रेम पे आपको ये वीडियो ऐड करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और जिस वीडियो का आपने एक्सपोर्ट किया था उसे यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। सो गाइस मैंने उस वीडियो को यहाँ पे ऐड कर लिया है, तो इसे स्मॉल कर देना है। फ्रेम के हिसाब से आपको यहाँ पे बड़ी बारीकी से सेव करना है। तो मैं पहले इसे सेव कर लेता हूँ। तो गाइस मैंने इसे यहाँ पे सेव कर लिया है, तो उसके बाद इसे ओके कर देना है। अब आपको क्या करना है, ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये थ्री डॉट ऑप्शन आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको ब्रिंग टू फ्रंट पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और यहाँ से आपको एक पार्टिकल ऐड कर लेना है। तो मैं यहाँ से एक पार्टिकल ऐड कर लेता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो गाइज मैंने इस पार्टिकल को यहाँ पे ऐड कर लिया, तो इसे इस तरह से आपको रोटेट कर देना है और इस तरह से उंगलियों से फुल स्क्रीन कर देना है और राइट साइड पे स्लाइड करके नीचे चले आना है। यहाँ पे आपको ब्लेंडिंग नाम का ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से ये स्क्रीन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे फिर से ब्लेंडिंग ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। करने के बाद ऊपर स्क्रॉल करके नीचे ऊपर आना है, यहाँ पे ये साउंड वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक करके इसकी साउंड को आपको म्यूट कर देना कुछ इस तरह से।
और ऊपर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। तो गाइस फाइनली यहाँ पे मेरी वीडियो क्रिएट हो चुकी है, तो मैं यहाँ पे वीडियो आपको प्ले करके दिखाता हूँ। सो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो बड़ा ही शानदार लग रहा है और देखने में काफ़ी अच्छा इफेक्ट उभर आया है। तो इसी तरह से KinemaSTER से इस तरह की स्टेटस एडिटिंग आप कर सकते हो। और एक्सपोर्ट करने के लिए गाइस आपको क्या करना है, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ से इस वीडियो को आपको सेव कर लेना है, ये आपकी फाइल पे बड़ी आसानी से सेव हो जाएगी। तो thank you guys for watching this video. और जाते जाते मेरी वीडियो को कर देना एक लाइक, और अगर चैनल पे नए हो तो क्या करो यार, सब्सक्राइब कर लो ताकि इस तरह की और भी नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। तो गाइस मिलते हैं किसी और मज़ेदार सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा।